तो हेलो दोस्तों, आज के इस वीडियो में दोस्तों हम लोग यहाँ पे लेसन टू में हम लोग समझेंगे यहाँ पे कि क्या hamare_aas_paas_ke_padarth शुद्ध हैं, ठीक है। एकदम सिंपल वे में इसको समझेंगे। class 9 का ये हम लोग का क्वेश्चन आंसर दिया गया है, एकदम बढ़िया से इसको समझने का प्रयास करेंगे, ठीक है। देखिए कह रहा है एक नंबर में कि शुद्ध पदार्थ किसे कहते हैं, ठीक है। तो वैसा पदार्थ जिसमें पदार्थों के सभी कण समान रासायनिक प्रकृति के होते हैं उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं। यानी वैसा पदार्थ जिसमें, जिसमें पदार्थ के सभी कण जो हैं समान रासायनिक पदार्थ के होते हैं उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं। वैसे पदार्थ या लिख सकते हैं वैसे पदार्थ जो एक ही तत्व से मिलकर बने होते हैं उसे शुद्ध पदार्थ कहते हैं। कह-, कहने का मतलब क्या हुआ, जैसे मान लीजिए, अ, यहाँ पे मान लीजिए हम लोग, अ, लड्डू ही बना रहे हैं, तो लड्डू बना रहे हैं तो लड्डू में क्या होगा कि मान लीजिए जो बुनिया हम लोग छानते हैं छोटा-छोटा, वो बुनिया जो है एकदम एक एक करके एक एक करके मिला रहता है सब, तो वो एक शुद्ध पदार्थ हो गया और एक ही तत्व से मिलके बना है, ठीक है। तो इसे क्या बोलेंगे, शुद्ध पदार्थ कहेंगे। तो ऐसे ही सिंपल वे में हम लोग इसको समझ सकते हैं। फिर कह रहे हैं मिश्रण क्या है, ठीक है। तो देखिए मिश्रण क्या है, तो कह रहे हैं वैसे पदार्थ जो दो या दो से अधिक पदार्थों के किसी अनुपात में मिलने से बनता है उस अवयव को साधारण विधि से अलग किया जा सकता है, उसे मिश्रण कहते हैं। यानी मिश्रण वैसे पदार्थ जो दो या दो से अधिक पदार्थों से मिलके मिल अधिक पदार्थों के किसी अनुपात में मिलने से बनता है, इसे इसके अवयव को साधारण विधि से अलग किया जा सकता है। कहने का मतलब मिश्रण, मान लीजिए मिश्रण हम लोग का बहुत सारा हो सकता है, अ, ये गेहूं और पत्थर का मिश्रण हो सकता है, है ना। गेहूं और उसी में पत्थर मिल गया तो गेहूं को हम लोग अलग कर सकते हैं और पत्थर को अलग कर सकते हैं, उसको मिश्रण कहते हैं। किसी भी अनुपात में होगा, है ना, जरूर नहीं है कि एकदम एक अनुपात में हो, नहीं, अलग अलग अनुपात में भी होता है, उसी को, है ना, हम लोग, अ, मिश्रण कहते हैं। या हम लोग, अ, दूध और दूध और, अ, चीनी, दूध और चीनी भी मिला सकते हैं, तो वो भी एक मिक्सर मिश्रण हुआ, ठीक है, मिश्रण हुआ। किसी भी अनुपात में हम लोग मिलाए उसे क्या बोलते हैं, मिश्रण। फिर हम लोग कहा है कि मिश्रण की विशेषता क्या होगी, तो मिश्रण की विशेषता निम्न है। मिश्रण के अवयवी पदार्थों का गुण वर्तमान रहता है, मिश्रण में अवयवी पदार्थों का गुण वर्तमान रहता है। मिश्रण के अवयवी पदार्थों का गुण साधारण विधि के द्वारा पृथक किया जा सकता है, है ना। उसका जो है वर्तमान रहता है और उसको क्या कह सकते हैं हम लोग, उसका गुण जो है उसका साधारण विधियों द्वारा पृथक किया जा सकता है। फिर कह रहा है कि मिश्रण कितने प्रकार के होते हैं, तो मिश्रण दो प्रकार के होते हैं, एक समांगी मिश्रण और दूसरा विषमांगी मिश्रण। समांगी मिश्रण कहेंगे किसे और विषमांगी मिश्रण किसे कहेंगे, उसको एकदम आसानी से समझते हैं। तो देखिए समांगी मिश्रण की वैसा मिश्रण जिसका संपूर्ण भाग एक ही एक, एक समान हो उसे समांगी मिश्रण कहते हैं। एक समान हो कहने का मतलब कहीं भी हम लोग देखें, है ना, कहीं भी देखें तो उसका जो है, ए, उसका जो है हर एक जगह जो है एक समान ही रहता है। जैसे कहने का मतलब मान लीजिए वैसा मिश्रण जिसके संपूर्ण भाग एक समान हो उसे समांगी मिश्रण कहते हैं। कहने का मतलब क्या हुआ, देखिए दोस्तों, मान लीजिए चीनी और पानी का हम लोग शरबत बना दिए, चीनी और पानी का शरबत बना दिए, मान लीजिए एग्जाम्पल में चीनी और पानी का, चीनी और पानी का मिश्रण बना दिए, ठीक है। तो अब अगर उसको मिक्सचर हम लोग मिला दिए, उसका मिक्सचर जो है हम लोग मिला दिए, तो मान लीजिए कि जब उसको पूरा बढ़िया से घोल दिए तो अगर कहीं भी हम लोग चखेंगे उसका हर एक पार्ट में चीनी का मात्रा क्या होगा, हर एक पार्ट में चीनी का मात्रा वैसा ही होगा, तो एकदम विषमांगी मिश्रण हो गया, एकदम पूरा घुल गया, समझ में ही नहीं आएगा कि कहाँ कम है और कहाँ ज़्यादा है, नहीं ना समझ में आएगा, मतलब वो पूरी तरह अच्छी तरह से मिल गया है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, समांगी मिश्रण। और वैसा मिश्रण जिसमें संपूर्ण भाग एक समान हो, है ना, कहीं भी उसको अगर मान लीजिए कहीं से भी हम निकाल के एक चम्मच पीते हैं, है ना, तो मान लीजिए एक बड़ा सा बाल्टी में रख दिए और कहीं से भी पानी निकाल के पियेंगे, है ना, तो पानी क्या होगा, एकदम उतना ही मीठा लगेगा जहाँ दूसरी जगह से लगेगा, तो उसको समांगी मिश्रण कहेंगे। और पूरी अच्छी तरह से वो क्या होता है, मिल जाता है। विषमांगी मिश्रण क्या होता है कि वैसा मिश्रण जिसका संपूर्ण भाग एक समान नहीं हो उसे विषमांगी मिश्रण कहते हैं। यानी उसका जो है अलग अलग मतलब विषमांगी मिश्रण, यानी मान लीजिए उसको मिलाते हैं तो कहीं अधिक हो गया मिक्सचर में, कहीं अधिक मिल गया, कहीं कम मिल गया, उसको क्या बोलेंगे, विषमांगी मिश्रण। यानी कहने का मतलब दिखे उसको, मतलब उसको देख, उसका मिक्सचर करते हैं तो वो क्या होगा, दिखे। जैसे मान लीजिए मिला देते हैं, जैसे ये क्या कहते हैं, गेहूँ और चावल का मान लीजिए, है ना, गेहूँ और गेहूँ और चावल मिला देते हैं एक जैसे एक में, तो ये क्या होगा, विषमांगी मिश्रण होगा, क्योंकि कहीं अलग, कहीं ज़्यादा रहेगा, कहीं कम रहेगा, तो उसको क्या बोलेंगे, विषमांगी मिश्रण कहेंगे, ठीक है। उसके बाद देखिए फिर आगे कह रहा है हम लोग का कि समांगी और विषमांगी मिश्रण में अंतर क्या होगा, तो लिखे हैं समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण में अंतर निम्नलिखित है। आइए देखते हैं। तो समांगी मिश्रण और विषमांगी मिश्रण में हम लोग देखते हैं कि अंतर क्या होगा। तो देखिए कह रहा है कि ऐसे मिश्रण में अवयवी पदार्थों का संगठन समान पाया जाता है और ऐसे मिश्रण में अवयवी पदार्थों का संगठन जो है असमान पाया जाता है। मतलब इसमें जो हम मिलाते हैं तो एकदम आराम से उसका संगठन जो है समान हो जाएगा और इसमें असमान रहेगा। फिर हम लोग का नेक्स्ट कहेगा कि यह मिश्रण शुद्ध पदार्थों के द्वारा तैयार किया जा सकता है। यह मिश्रण जो है शुद्ध पदार्थों के द्वारा तैयार किया जा सकता है, यह जो है अशुद्ध पदार्थों के द्वारा तैयार किया जा सकता है। इसमें क्या है, इसमें अवयवी पदार्थों को देखा जा सकता है, इसमें अवयवी अवयवी पदार्थों को नहीं देखा जा सकता है, इसमें अवयवी पदार्थों को नहीं देखा जा सकता है, इसमें अवयवी पदार्थों को देखा जा सकता है। कहने का मतलब मान लीजिए चीनी और पानी का घोल मिला दिए तो इसमें अवयवी पदार्थ में यानी जो मिलाते हैं उसको हम लोग देख सकते हैं, नहीं देख सकते हैं, तो उसको हम लोग बोलेंगे समांगी। और इसके अवयवी पदार्थों को देख सकते हैं, जैसे चीनी और चावल, चीनी और चावल मिला दिए या गेहूं और चावल मिला दिए, कोई भी चीज़ मिला दिए तो इसके अवयवी को क्या सकते हैं हम लोग देख सकते हैं। तो ये हम लोग का हो जाएगा। फिर हम लोग का नेक्स्ट कह रहा है कि विलायक विलयन क्या है, तो दो या दो, दो या दो से अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण जिसमें उनके मात्राएं किसी सीमा तक परिवर्तित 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 अपेक्षित किए जा सके विलयन कहलाता है। दो या दो से अधिक पदार्थों का एक समांगी मिश्रण होता है, समांगी मिश्रण होता है जिसमें उसकी मात्राएं किसी सीमा तक परिवर्तित अपेक्षित किए जा सकते हैं, वह विलयन कहलाता है, ठीक है। फिर विलेय किसे कहते हैं? तो विलेय वे पदार्थ जो विलायक में घुलकर विलयन बनाता है उसे विलेय कहते हैं। विलेय माने जो पदार्थ घुल जाता है उसको क्या बोलेंगे? विलेय। जैसे चीनी भी हम लोग का क्या हुआ? विलेय हुआ। चीनी, नमक, ये क्या हुआ? विलेय हुआ, है ना। उसको घोल सकते हैं तो विलेय हो जाएगा। फिर विलायक किसे कहते हैं? तो वे पदार्थ जिसमें अन्य पदार्थों को घुलने की, अन्य पदार्थों को घुलाने की शक्ति उसे विलायक कहते हैं। यानी विलायक उसे कहते हैं जो जो जिसमें कोई पदार्थ अगर डालते हैं तो आसानी से वो अपने में अपने आप में घुला लेता है, उसे विलायक कहेंगे। अब विलेय किसे कहते हैं? तो जो घुला, जो घुलता है उसे विलायक कहते हैं, जिसे उसे विलेय कहते हैं। यानी विलायक में हम लोग का क्या हो जाएगा? जल जो है विलायक हो जाएगा, माने अपने आप में किसी भी चीज़ को बिलवा ले। समझने के लिए बता रहे हैं, अपने आप में क्या करे? बिलवा ले, यानी ये क्या कहते हैं? वो अपने आप में मिला ले, उसको क्या कहते हैं? जल, उसको ऐसी विलायक कहते हैं। फिर विलयन के, विलयन के क्या क्या गुण है? विलयन के गुण क्या है? तो विलयन के निम्नलिखित गुण है। पहला क्या है? तो विलयन स्वच्छ, पारदर्शक एवं समांगी मिश्रण होता है। विलयन के अंदर विलेय कण के सभी गुण वर्तमान होते हैं, है ना। विलयन तैयार करने में, करने में विलेय नष्ट नहीं होता है, विलेय जो है नष्ट नहीं होता है, है ना। फिर जलीय विलयन का रंग विलेय के रंग पर निर्भर करता है, जलीय विलयन का रंग विलेय के रंग पर निर्भर करता है। उसके बाद हम लोग का कह रहा है कि संतृप्त, संतृप्त विलयन किसे कहते हैं? तो किसी निश्चित ताप पर जब किसी विलायक में विलेय की अधिकतम मात्रा विलय हुई हो, अर्थात उस विलयन में और अधिक विलेय घुलने की क्षमता ना हो, उस विलयन को उस विशेष ताप पर संतृप्त विलयन कहा जाता है। कहने का मतलब क्या हुआ कि मान लीजिए कि किसी निश्चित ताप पर जब किसी विलायक में विलेय की अधिकतम मात्रा विलय हुई हो, कहने का मतलब क्या हुआ समझिएगा थोड़ा सा ध्यान से। देखिए बाय the way, मान लीजिए यहाँ पे आ, हम लोग आ, एक यहाँ पे देखिए हम समझा रहे हैं आप लोग को, ध्यान से समझिए। मान लीजिए यहाँ पे एक गिलास में हम लोग पानी ले लिए, ठीक है, पानी ले लिए, इतना मान लीजिए पानी भरा हुआ है। अब क्या करते हैं दोस्तों, इसमें चीनी घोलते हैं, आराम से घुलने लगेगा, चीनी डालते हैं घूमने लगता है, चीनी डालते हैं घूमने लगता है। अब मान लीजिए कि एक गिलास से थोड़ा सा कम, मान लीजिए इतना बराबर अगर चीनी लेते हैं, इतना बराबर इस गिलास के बराबर, तो ये घोलेंगे तो एक समय आएगा जो क्या होगा, ये चीनी जो है घुलना बंद कर देगा, क्योंकि वो जो है संतृप्त हो गया। घुलते घुलते क्या होगा, संतृप्त हो गया। अब उसमें घुलने की कैपेसिटी, घुलाने की कैपेसिटी, यानी पानी में जो है घुलाने की कैपेसिटी नहीं रहती है, उसी को हम लोग क्या बोलेंगे, संतृप्त विलयन। तो एक बार निश्चित, किसी निश्चित ताप पर जब किसी विलायक में विलेय की अधिकतम मात्रा विलय हुई हो, विलायक में विलेय की अधिकतम मात्रा विलय हुई हो, अर्थात उस विला, उस विलयन में और अधिक विलेय घुलने की क्षमता ना हो, अब उसमें घुलाने की अपने आप उसमें क्षमता नहीं हो, इस विलयन को विशेष ताप पर संतृप्त विलयन कहा जाता है, है ना। उसके बाद असंतृप्त विलयन, असंतृप्त किसी निश्चित ताप पर वह विलयन जिसमें विलय की मात्रा उस ताप पर संतृप्त करने वाली मात्रा से अधिक घुली रहती है है ना, उसे संतृप्त विलयन, असंतृप्त विलयन कहा जाता है। किसी निश्चित ताप पर वह विलयन जिसमें विलयन की मात्रा उस ताप पर संतृप्त करने वाली मात्रा से अधिक घुली रहती है, उसे असंतृप्त विलयन कहते हैं, ठीक है। फिर हम लोग का नेक्स्ट कह रहा है कि विलयन की सांद्रता किसे कहते हैं। किसी विलयन के, किसी विलयन के एक निश्चित आयतन या भार में उपस्थित विलय की मात्रा को उस विलयन की सांद्रता कहते हैं। किसी विलयन के एक निश्चित आयतन या भार में उपस्थित विलय की मात्रा को उस विलयन की सांद्रता कहते हैं। फिर कह रहा है कि विलय की, विलयन की सांद्रता बराबर विलय पदार्थ का द्रव्यमान बटा विलाय, विलयन का द्रव्यमान गुने सौ, ठीक है। अब इस पे एक दो क्वेश्चन देते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट होता है, ठीक है। इसको हम लोग देखते हैं, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, नेक्स्ट वीडियो में दूसरा क्वेश्चन सब देखेंगे, ठीक है। कह रहा है कि एक विलयन में 320 ग्राम विलायक जल में, विलायक जल में 40 ग्राम साधारण साधारण नमक विलय है, विलयन की सांद्रता ज्ञात कीजिए। तो विलय की द्रव्यमान कितना दिया है, विलय की द्रव्यमान 40 ग्राम, यानी मान लीजिए नमक ही होगा, नमक है, नमक है। विलायक की द्रव्यमान 320 ग्राम विलायक, तो विलयन की सांद्रता बराबर विलय जोड़ विलायक, तो थी यहाँ पे 40 ग्राम जोड़ 320 ग्राम बराबर 360 ग्राम हो गया। और विलयन की सांद्रता बराबर विलय की द्रव्यमान बटा विलायक का द्रव्यमान गुना 100 हो गया, तो 40 बटा 360 गुने 100, अब इसको काटिएगा तो आ जाएगा ग्यारह पॉइंट एक एक परसेंट हम लोग का आंसर हो जाएगा। तो इस तरह दोस्तों आसानी से आप लोग ये क्वेश्चंस को डिस्कसिंग कर दिए हम लोग कुछ और भी लेसन टू है और भी आप लोग को चाहिए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। बहुत सारा जो है इस पर आप लोग को इस चैनल पे हर एक चीज़ को प्रोवाइड करने का पूरा प्रयास किया जाएगा कि आप लोग को आराम से लिखने में दिक्कत नहीं हो और हर एक चीज़ को समझते हुए आप लोग इसका आंसर क्वेश्चन बना सके। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।